सात मार्च 2019 को बेंगलूरु के सबसे अमीर gangster ki hatya kar di gai. कत्ल उस लड़की ने करवाया जिसे वह gangster बचपन से जानता था और उसके जवान होते ही उसे अपना बनाने की ख्वाहिश रखने लगा था। कत्ल की वजह एक लड़का था जिससे वो लड़की प्यार करती थी। बेंगलूरु के हरीश और लक्ष्मण के बीच दोस्ताना रिश्ता था। दोनों पड़ोसी भी थे और कारोबार में साथी भी थे। लक्ष्मण का एक आपराधिक गैंग था और उसकी काली कमाई और बेनामी प्रॉपर्टी का हिसाब रखने में हरीश मदद करता था। हरीश की बीवी की लोकल राजनीति में पकड़ थी। पड़ोसी होने के नाते दोनों की फैमिली का घरों में आना जाना था। हरीश की बेटी varshini का बचपन से ही लक्ष्मण के घर आना जाना रहा था। varshini बड़ी हुई तो उसकी खूबसूरती पर लक्ष्मण फिदा हो गया। varshini के लिए लक्ष्मण बाप के दोस्त की हैसियत रखता था, यानी अंकल जैसी छवि थी। साथ ही वह ज़रूरत और इच्छाओं की पूर्ति के लिए वर्षा को अच्छी खासी रकम देता था। varshini भी उससे पूरे हक के साथ मांग करती थी। वहीं लक्ष्मण वर्षा के साथ अफेयर की ख्वाहिश पाल चुका था। मौका मिलते ही वह छेड़छाड़ करता था और लक्ष्मण के एहसानों तले दबी varshini एक हद तक उसे रोक नहीं पाती थी। दूसरी तरफ लक्ष्मण एक नामी gangster भी था, इसलिए varshini उससे टक्कर लेने का हौसला जुटाने के लिए भी तैयार नहीं थी। इसी बीच 2016-17 में 19 साल की varshini ने बेंगलुरु के नगरभावी इलाके में एक डांस क्लास ज्वाइन की। ये डांस क्लास तेईस वर्षीय रूपेश चलाता था। रूपेश भी एक गुंडा किस्म का हिस्ट्री शीटर था। डांस सिखाते हुए रूपेश और varshini के बीच ट्यूनिंग जल्द बन गई और दोनों का अफेयर शुरू हो गया। रूपेश की कहानी ऐसी थी कि वह हेमंत और कैट राजा नाम के गैंगस्टरों के साथ जुड़ा हुआ था और इस गैंग की दुश्मनी लक्ष्मण के गैंग से थी, क्योंकि इन लोगों को शक था कि सालों पहले उनके एक साथी की हत्या के पीछे लक्ष्मण का हाथ था। कैट राजा और उसके साथी लक्ष्मण से बदला लेने की फिराक में हमेशा थे, लेकिन किसी वजह से सही वक्त का इंतज़ार कर रहे थे। varshini ने रूपेश के साथ घर से भागने की कोशिश दो बार की, लेकिन दोनों बार नाकाम रही। हरीश को जब रूपेश के साथ varshini के अफेयर की कहानी पता चली तो हरीश ने लक्ष्मण को एक तरह से वर्षा की पूरी जिम्मेदारी सौंप दी और उसे रूपेश से दूर करने का जिम्मा भी। लक्ष्मण ढेर सारे पैसे और तोहफे देकर varshini का दिल जीतने की कोशिश करता था और उसे कभी प्यार से तो कभी धमकाकर रूपेश से दूर करने की कोशिश करता। लेकिन जब उसकी दाल नहीं गली तो उसने हरीश के साथ मिलकर इंग्लैंड भेजने की एक चाल चली।
हरीश, लक्ष्मण और बाकी फैमिली ने मिलकर varshini को मना लिया। वह साइकोलॉजी में आगे की पढ़ाई करने के लिए इंग्लैंड चली गई। इंग्लैंड में भी लक्ष्मण उसे बराबर पैसे भेजता, लाखों रुपए उसके अकाउंट में जमा करवाता और रोज़ फ़ोन के ज़रिए उससे बातें भी करता। दूसरी तरफ varshini फ़ोन के थ्रू रूपेश के कांटेक्ट में बराबर बनी रही। varshini ने रूपेश से कहा कि लक्ष्मण जब तक जिंदा रहेगा तुम और मैं कभी मिल नहीं पाएंगे। अब तय यह हो गया कि लक्ष्मण को रास्ते से हटाना था। रूपेश ने varshini को साफ बताया कि वह लक्ष्मण पर हमला करवा सकता था, क्योंकि उसके कॉन्टैक्ट गैंगस्टरों के साथ थे। varshini ने लक्ष्मण को ख़त्म करवाने के लिए एक लाख रुपए तक की मदद करने का भरोसा दिया और फिर पूरा प्लान रूपेश के साथ डिस्कस किया। रूपेश ने ये सारी बातें बताकर केट राजा को कॉन्ट्रैक्ट किलर के तौर पर हायर कर लिया। केट राजा और उसके साथियों को लक्ष्मण से बदला लेने का मौका मिल गया। प्लान के मुताबिक लंदन से वर्षा ने लक्ष्मण को फ़ोन किया और उसे अदाओं के जाल में फंसाया। मैसेज और फ़ोन पर कुछ दिन बात करते हुए उसने लक्ष्मण को उम्मीद से भर दिया। फिर उसने कहा कि वह सात मार्च को बेंगलुरु पहुंचेगी, लेकिन इसकी खबर किसी को ना दे, वह घर नहीं जाएगी। उसने लक्ष्मण को एक होटल बुक करने को कहा जहां वो दोनों वक्त बिता सकें। बयालीस वर्षीय लक्ष्मण की खुशी का ठिकाना न रहा। होटल और एयरपोर्ट की डिटेल्स लक्ष्मण ने फ़ोन पर varshini को दी। varshini ने कहा कि वह लंदन से फ़्लाइट पकड़ने वाली है। इसके बाद लक्ष्मण के पल पल की मूवमेंट वर्षा ले रही थी और ये सारे डिटेल्स रूपेश को फॉरवर्ड कर रही थी। रूपेश ने ये सारे डिटेल्स केट राजा को दिए। महालक्ष्मी इलाके में बेल अपार्टमेंट के सामने लक्ष्मण सात मार्च 2019 को दोपहर साढ़े बारह बजे अपनी कार में था। तभी केट राजा और उसके कुछ साथी अपनी कारों से वहां पहुंचे और इस्कॉन मंदिर के सामने लक्ष्मण पर धारदार हथियारों से हमला बोलकर उसे मौत के घाट उतार कर मौके से भाग गए। वर्षा लंदन में ही थी, उसने बेंगलुरु की फ़्लाइट नहीं पकड़ी थी। यह पूरा प्लान वर्षा ने ही रचा था।